आज का हमारा पाठ एक कविता है, मैं सबसे छोटी हूँ। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात, ऐसी बड़ी न होऊं मैं तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्रह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। इस कविता के प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना क्यों की गई है? कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना इसलिए की गई है जिससे कि लंबे समय तक माँ का प्यार मिलता रहे, माँ के आंचल की छाया मिलती रहे, माँ का साथ मिलता रहे, विभिन्न प्रकार के खिलौने मिलते रहें और माँ द्वारा परियों की कहानियाँ सुनने को मिले। प्रश्न दो, कविता में ऐसी बड़ी न होऊं मैं क्यों कहा गया है? क्या तुम भी हमेशा छोटे बने रहना पसंद करोगे? उत्तर, इस कविता में छोटी सी बच्ची रहकर अपनी माँ के साथ रहना पसंद करती है। वह ऐसी बड़ी बनना पसंद नहीं करती जिससे वह माँ का प्यार दुलार ना पा सके। बड़ी बनकर वह माँ के प्यार को खोना नहीं चाहती, इसलिए इस कविता में ऐसी बड़ी ना होऊं मैं की कामना की गई है। हाँ, मैं भी हमेशा छोटे बने रहना ही पसंद करूँगी। प्रश्न तीन, आशय स्पष्ट करो। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, इसका हमें आशय स्पष्ट करना यानी अर्थ बताना है। इस कविता का आशय है या इन लाइनों का ये मतलब है कि बच्ची अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनकर रहना चाहती है, क्योंकि बड़े हो जाने पर उसका माँ के साथ जो साथ छूट जाएगा। जिस तरह छोटे रहने पर माँ हमेशा बच्ची के साथ रहकर हर समय प्यार देती थी, वैसा अब नहीं करती है। वह हमेशा माँ का साथ चाहती है। प्रश्न चार, अपने छुटपन में बच्चे अपनी माँ के बहुत करीब होते हैं। इस कविता में नज़दीकी की कौन-कौन सी स्थितियाँ बताई गई हैं? उत्तर, माँ की गोदी में सोना, परियों की कहानी सुनना, उसकी अंचल पकड़कर चलना, उसके हाथों से खाना खाना, उसके हाथों से सजना संवरना इत्यादि इस कविता में नज़दीकियों की स्थितियाँ बताई गई हैं।